अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to pro architecture studio. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि AutoCAD में Blocks क्या होते हैं, Blocks को हम अपनी ड्राइंग में किन पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, Blocks को कैसे AutoCAD में क्रिएट किया जाता है और उनको कैसे अपनी ड्राइंग में हम इंसर्ट कर सकते हैं। So let's get started. First of all हम बात करते हैं कि AutoCAD में Blocks होते क्या हैं। What is block in AutoCAD? AutoCAD में जब भी हम कोई ड्राइंग्स वगैरह को क्रिएट कर लेते हैं तो उसमें डिफरेंट टाइप्स के कुछ ऑब्जेक्ट्स यूज़ होते हैं, जैसे कि फर्नीचर्स, डोर्स, विंडोज़। तो अगर हम उन ऑब्जेक्ट्स को अपनी ड्राइंग में बार बार क्रिएट करते हैं तो इससे हमारा बहुत सारा एक तो टाइम वेस्ट होगा, दूसरा ये है कि हमारी जो ड्राइंग है वो बनाते हुए उसकी स्पीड वगैरह स्लो हो जाएगी। तो इसलिए सम टाइम जब हम ड्राइंग्स वगैरह को क्रिएट कर लेते हैं तो फॉर एग्जांपल उसमें हम डोर्स वगैरह ऐड करते हैं, तो उसमें एक डोर को बनाने के बाद उस ऑब्जेक्ट को या उस डोर को एक Block में कन्वर्ट कर दिया जाता है, जिसको हम बार बार अपनी ड्राइंग में यूज़ कर सकते हैं। उस डोर को दूसरी लोकेशन पर प्लेस कर सकते हैं और उन ऑब्जेक्ट्स में या उन कंपोनेंट्स में कुछ चेंजिंग्स वगैरह कर सकते हैं। बेसिकली ये जो Blocks होते हैं ये ड्राइंग का एक कंपोनेंट ही है, जिसमें हम किसी भी ऑब्जेक्ट को एक Block में कन्वर्ट करके उसको बार बार हम यूज़ कर सकते हैं, उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के हम चेंजिंग्स वगैरह कर सकते हैं। So now let's talk about how to create a block in AutoCAD. तो AutoCAD में Block बनाने से पहले मैं यहाँ पर कोई कोई भी एक शेप क्रिएट कर लेता हूँ जिसको मैं Block बनाना चाहता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं एक रेक्टेंगल क्रिएट करता हूँ, इस रेक्टेंगल के अंदर एक सर्कल ड्रा कर लेता हूँ। ओके, तो अब मैं चाहता हूँ कि इस ऑब्जेक्ट को Block में कन्वर्ट कर सकूँ। तो Block बनाने के लिए सिंपली हम जाएंगे रिबन टूल बार पर और यहाँ पर हमें एक Block का एक पैनल शो होगा। तो इस पैनल के अंदर हम Block बना सकते हैं, जैसे कि इंसर्ट Block या क्रिएट Block. तो अगर आप यहाँ से क्रिएट नहीं करना चाहते तो हम सिंपली जाएंगे इंसर्ट और यहाँ पर एक Block एंड डेफिनेशन का एक हमारे पास पैनल होगा, यहाँ से हम Blocks वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। अदरवाइज़ हम अपने कीबोर्ड से कमांड प्रेस करेंगे बी, बी इंटर। तो जैसे ही हमने बी प्रेस किया तो यहाँ से Block डेफिनेशन की एक विंडो हमारे पास डिस्प्ले हो जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम Block का नेम लिखेंगे, यानी फॉर एग्जांपल आप कोई डोर बनाना चाहते हैं, विंडो बनाना चाहते हैं, कोई फर्नीचर बनाना चाहते हैं, तो उसका हम नाम यहाँ पर लिखेंगे। तो let's say मैं यहाँ पर एक नाम लिखता हूँ ए। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पर आते हैं बेस पॉइंट। यहाँ से हम कोई सब एक बेस पॉइंट सेलेक्ट करेंगे तो हम यहाँ से पिक पॉइंट करेंगे। पिक पॉइंट करने के बाद यहाँ से इसको कोई सा भी एक पिक पॉइंट या बेस पॉइंट सेलेक्ट करेंगे। तो बेस पॉइंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इसके कोऑर्डिनेट्स, यानी ये जो हमने पिक पॉइंट सेलेक्ट किया है, इस पिक पॉइंट पर या इस बेस पॉइंट पर जो भी हमारे कोऑर्डिनेट्स हैं वो हमें यहाँ पर शो हो जाएंगे। ओके, तो पिक पॉइंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम ऑब्जेक्ट में सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करेंगे।
सिलेक्ट ऑब्जेक्ट पर क्लिक करेंगे और मैं अपनी ड्राइंग को ऐसे हम सेलेक्ट करेंगे, फिर इंटर करेंगे। तो यहाँ से हम नीचे आए तो हम इस ऑब्जेक्ट को BLOCK में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो सिंपली ये जो कन्वर्ट टू BLOCK है इस पर हम एज इट इज़ चेक रहने देंगे। और यहाँ से बिहेवियर यानी ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं इनको मैं ऐसे ही रहने दूंगा और ये जो सेटिंग्स हैं इनको भी एज इट इज़ ऐसे रहने देंगे। तो मैं यहाँ से ओके प्रेस करता हूँ तो ये देखिए हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो एक BLOCK में कन्वर्ट हो चुका है। ओके, तो अब मैं इसको अपनी ड्राइंग में इंसर्ट करना चाहता हूँ। लेट्स से मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया है, तो अब मैं इसकी एक कॉपी लेना चाहता हूँ। तो मैं सिंपली जाऊँगा रिबन टूल बार पर और यहाँ पे होम पे जाने के बाद यहाँ से Blocks में जाएंगे, BLOCK के पैनल में, और यहाँ से मैं इंसर्ट में जाऊँगा। तो मैं इसको इंसर्ट करने के लिए यहाँ से अपने BLOCK को सिलेक्ट करूँगा और ऐसे अपनी ड्राइंग में प्लेस कर दूँगा। ओके, तो लेट्स से अगर ये ऑब्जेक्ट मैंने अपनी ड्राइंग से डिलीट कर दिए हैं तो डोंट वरी, ये ऑब्जेक्ट्स अभी भी स्टिल हमारी ड्राइंग में मौजूद हैं। तो उसके लिए अगर हम इनको दोबारा इंसर्ट करना चाहते हैं तो हम जाएंगे Blocks, इंसर्ट, और यहाँ से मैं अपने BLOCK को सिलेक्ट करूँगा और ये देखिए यहाँ पर मैं प्लेस कर सकता हूँ। ओके, तो लेट्स से मैं यहाँ पर एक और कोई सा भी एक ऑब्जेक्ट ड्रा कर लेता हूँ। लेट्स से मैं यहाँ पर एक, एक शेप बना लेता हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पर एक सर्कल भी इसके अंदर ड्रा कर लेता हूँ। तो इसको फिर मैं BLOCK में कन्वर्ट करूँगा, तो उसके लिए मैं रिबन टूल बार पर जाऊँगा। रिबन टूल बार पर जाने के बाद यहाँ पर, पर और यहाँ से क्रिएट BLOCK पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं BLOCK का नेम इंटर करूँगा। लेट्स से मैं यहाँ पर इंटर करता हूँ बी। ओके, तो अब मैं यहाँ से इसको पिक पॉइंट दूंगा। पिक पॉइंट मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगा और इस दफ़ा मैं इस ऑब्जेक्ट को, ये जो दो ऑप्शन है मैं आपको इनके बारे में एक्सप्लेन करता हूँ कि रिटेन क्या होता है और डिलीट क्या होता है। जैसे मैंने रिटेन पर क्लिक किया, सिलेक्ट ऑब्जेक्ट पर करेंगे, इस ऑब्जेक्ट में क्लिक करता हूँ, फिर इंटर करेंगे। अब मैं यहाँ से ओके करता हूँ तो ये देखिए अगर मैं अपना कर्सर इस पर लेकर जाता हूँ तो ये अभी भी हमें ये जो हमारा जो ऑब्जेक्ट है ये अभी रियल ऑब्जेक्ट में हमें शो हो रहा है, यानी इट मीन ये BLOCK में कन्वर्ट नहीं हुआ। और अगर मैं इस पर कर्सर लेकर जाता हूँ तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये ऑलरेडी BLOCK में कन्वर्ट हो चुका है, यानी अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो हमारा ये जो पूरा ऑब्जेक्ट है ये सिलेक्ट हो जाएगा, और अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो हमारा एक सिंगल ऑब्जेक्ट ही सिलेक्ट होगा। रिटेन का मकसद ये है कि अगर इसको हम ऑब्जेक्ट को BLOCK में कन्वर्ट कर देते हैं तो ये ऑब्जेक्ट हमारी ड्राइंग में एक रियल ऑब्जेक्ट के तौर पर शो होगा, बट ये ऑलरेडी हमारा BLOCK में कन्वर्ट हो चुका है। तो लेट्स से मैं अगर दोबारा जाता हूँ, इस BLOCK को अपनी ड्राइंग में दोबारा इंसर्ट करवाना चाहता हूँ तो मैं उसके लिए जाऊँगा इंसर्ट और यहाँ से मैं BLOCK सेलेक्ट करूँगा। तो मैं जैसे इस पर क्लिक करता हूँ और अपनी ड्राइंग में इंसर्ट करता हूँ तो ये देखिए इस दफ़ा जब मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो ये हमारा पूरा ऑब्जेक्ट ही सिलेक्ट हो रहा है, और इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ तो ये रियल ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो रहा है। इट मीन फॉर now ये ऑब्जेक्ट हमारी ड्राइंग में एक रियल ऑब्जेक्ट के तौर पर ही शो हो रहा है, और अगर नेक्स्ट टाइम इस ऑब्जेक्ट को हम अपने ड्राइंग में इंसर्ट करते हैं तो वो एक ऑब्जेक्ट की शक्ल में हमारे पास इंसर्ट होगा। तो अब मैं एक यहाँ पर एक कोई सी भी एक और एक शेप ड्रा कर लेता हूँ। लेट्स से मैं एक सर्कल ड्रा करता हूँ, एक सर्कल उसके अंदर मैं एक रेक्टेंगल ड्रा कर लेता हूँ। ओके, तो इसको मैं Block Block में कन्वर्ट करता हूँ, जिसके लिए मैं अपने कीबोर्ड से Block की कमांड प्रेस करूँगा जिसका शॉर्टकट बी, और यहाँ से मैं Block सेलेक्ट करता हूँ। अगेन मैं यहाँ से पिक पॉइंट सेलेक्ट करूँगा, मैं कोई सा भी एक बेस पॉइंट सेलेक्ट करता हूँ। लेट्स से मैं इसका सेंटर सेलेक्ट करता हूँ और इस दफ़ा मैं यहाँ से डिलीट का ऑप्शन इसको सेलेक्ट करता हूँ। ओके, तो जैसे मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करेंगे और इसको मैं अपनी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करता हूँ, इंटर करूँगा और जैसे मैं इस पर ओके करूँगा तो ये ऑब्जेक्ट हमारी ड्राइंग से डिलीट हो जाएगा। लेट्स से मैं इस पर ओके करता हूँ, सॉरी सबसे पहले इसका नाम देते हैं, जैसे कि मैं इसका नाम देता हूँ सी और मैं ओके करता हूँ। तो ये देखिए जैसे मैंने ओके किया तो ये ऑब्जेक्ट हमारी ड्राइंग से डिलीट हो चुका है। डिलीट Block का मकसद ये होता है कि हाँ, अगर हम अपनी ड्राइंग में से कोई स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट को डिलीट करना चाहते हैं, Block बना Block बना के उसको डिलीट करना चाहते हैं, यानी वो ऑब्जेक्ट Block भी बन जाए और हमारी ड्राइंग से डिलीट भी हो जाए, और नेक्स्ट टाइम उस ऑब्जेक्ट को हम अपनी ड्राइंग में जब इंसर्ट करें तो एज इट इज़ वो हमारे पास इंसर्ट हो जाए। लेट्स से मैं इसको दोबारा इंसर्ट करता हूँ। तो इंसर्ट करने के लिए मैं जाऊँगा रिबन टूल बार पर और यहाँ से इंसर्ट पर क्लिक करता हूँ और मैं अपने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ। ये देखिए हमने अपनी ड्राइंग में से तो डिलीट कर दिया है, बट हमारे इंसर्ट ऑब्जेक्ट पैनल में हमारे पास अभी भी Block शो हो रहा है। तो इसको मैं सिंपली क्लिक करता हूँ और अपनी ड्राइंग पर प्लेस कर देता हूँ। तो ये देखिए जो ऑब्जेक्ट हमने डिलीट किया था वो Block हमारे पास आ चुका है इस दफ़ा। अब मैं चाहता हूँ कि मैं इन ऑब्जेक्ट्स को अपनी किसी नई ड्राइंग में पेस्ट कर सकूँ या किसी नई ड्राइंग में इंसर्ट कर सकूँ, तो उसके लिए नई ड्राइंग ओपन करता हूँ, जिसके लिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ न्यू ड्राइंग के आइकन पर, और ये देखिए हमारी नई ड्राइंग जैसे ही ओपन हुई। लेट्स से जो Blocks मैंने ऑलरेडी क्रिएट किए हैं उनको मैं अपनी नई ड्राइंग में इंसर्ट करवाना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं जाऊँगा Block के पैनल में और यहाँ पर इंसर्ट पर जाके ये देखिए यहाँ पर हमें वो Blocks शो नहीं हो रहे, यानी जो Blocks हमने वहाँ पर क्रिएट किए थे दूसरी ड्राइंग में वो यहाँ पर हमारे पास शो नहीं हो रहे। तो मैं जैसे ही उस ड्राइंग में जाता हूँ और इंसर्ट पर जाता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर तो शो हो रहे हैं। इट मीन जो Blocks हम अपनी प्रेजेंट ड्राइंग में, अपनी मौजूदा ड्राइंग में क्रिएट करेंगे वो Blocks उसी में ही शो होंगे, और अगर उन Blocks को हम कोई नई ड्राइंग में इंसर्ट करवाना चाहते हैं तो उसके लिए हम AutoCAD में write Block का ऑप्शन यूज़ करेंगे। तो write Block क्या होता है उसका भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। लेट्स से मैं यहाँ पर एक Block क्रिएट करता हूँ, उसके लिए मैं एक सर्कल ड्रा कर लेता हूँ और इसमें एक, एक और शेप ड्रा कर लेता हूँ मैं।
ओके, और इसको मैं अब write block में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं प्रेस करूँगा डब्ल्यू बी अपने कीबोर्ड से, write block, और यहाँ पर हमारे पास write block की एक विंडो डिस्प्ले हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पर जाऊँगा, पिक पॉइंट पर जाऊँगा और कोई सा भी एक पिक पॉइंट सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करेंगे, इंटर करेंगे और यहाँ से मैं इसको कन्वर्ट करूँगा कन्वर्ट टू BLOCK. ओके, और यहाँ से डेस्टिनेशन में इसको फाइल नेम एंड पाथ, यानी जिस जगह पर आप इसको सेव करना चाहते हैं तो वो लोकेशन यहाँ पर मैं इंटर कर दूँगा। लेट्स से मैं इसको ओपन करता हूँ और डेस्कटॉप पर सेव करना चाहता हूँ और यहाँ पर इसको मैं नेम क्रिएट कर देता हूँ write block और सेव कर देंगे। और जैसे मैं इसको ओके करता हूँ तो ये देखिए हमारा BLOCK एक write block में कन्वर्ट हो चुका है। और इस BLOCK को अब मैं चाहता हूँ कि किसी नई ड्राइंग में इंसर्ट कर सकूँ, तो उसके लिए मैं जो हमने नई ड्राइंग ओपन की थी मैं उसमें जाऊँगा और यहाँ पर मैं उस BLOCK को इंसर्ट करवाना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं अपने कीबोर्ड से कमांड प्रेस करूँगा आई एन इंसर्ट। ओके, और अदरवाइज़ मैं इसको क्लोज़ करके यहाँ पर इंसर्ट में जाऊँगा। इंसर्ट में जाके यहाँ पर मैं blocks and blocks from other drawing यहाँ पर क्लिक करता हूँ, तो मैं डेस्कटॉप पर जाऊँगा, जो BLOCK हमने सेव किया था ये, ये देखिए write block, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ओपन करूँगा तो ये देखिए हमारा ये जो BLOCK हम अब, अब हमारा जो इंसर्ट का एक विंडो है उसमें आ चुका है। तो मैं इसको अपनी ड्राइंग में इंसर्ट करवाना चाहता हूँ। लेट्स से मैं इसको क्लिक करता हूँ और अपनी ड्राइंग पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारा जो ऑब्जेक्ट है ये इस तरह इंसर्ट हो चुका है। और अगर इसकी मैं मल्टीपल कॉपीज़ लगाना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं यहाँ से रिपीट प्लेसमेंट पर क्लिक करूँगा और अपने BLOCK को सिलेक्ट करूँगा और जैसे मैं इसको क्लिक करता जाऊँगा तो ये देखिए इसकी मज़ीद कॉपीज़ हमारे पास क्रिएट होती जाएंगी। और इसको मैं एस्केप के बटन से या राइट क्लिक करके इंटर करता हूँ, राइट क्लिक करके कैंसिल करता हूँ तो ये देखिए कैंसिल हो चुका है। ओके, लेट्स से ये जो BLOCK है हम इसको अपनी ड्राइंग में इंसर्ट करें, बट इंसर्ट होने के बाद ये BLOCK BLOCK की शक्ल में ना रहे बल्कि ये एक्सप्लोड हो जाए, तो उसके लिए मैं यहाँ से रिप्लेसमेंट के बटन को अनचेक करूँगा और यहाँ से एक्सप्लोड के बटन को चेक करने के बाद अपने BLOCK को सिलेक्ट करूँगा। तो जैसे मैं अपनी ड्राइंग पर इसको क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारा ये जो BLOCK है ये इस दफ़ा एक एक्सप्लोड यानी रियल ऑब्जेक्ट की शेप, शेप में हमारे पास इंसर्ट हो चुका है ड्राइंग में। ओके, तो अगर मैं चाहता हूँ कि इस BLOCK को अपनी ड्राइंग में इंसर्ट करूं और उसको इंसर्ट करने के साथ रोटेट भी कर सकूं, तो उसके लिए मैं एक ऑप्शन यूज़ करूंगा रोटेट। तो मैं एक्सप्लोड का ऑप्शन यहाँ से अनचेक करता हूँ, रोटेशन पर क्लिक करता हूँ और अपने BLOCK को सिलेक्ट करूँगा और अपनी ड्राइंग पर जैसे ही मैं इंसर्ट करने के लिए क्लिक करता हूँ और मैं अपने माउस को ड्रैग करता हूँ तो ये देखिए इसको मैं किसी भी एंगल पर रोटेट कर सकता हूँ। तो लेट्स से मैं किसी भी एक एंगल पर जाकर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारा ये जो ऑब्जेक्ट है इस तरह रोटेट हो गया है। इसी तरह मैं इस ऑब्जेक्ट को यानी इस BLOCK को अपनी ड्राइंग में इंसर्ट करने के बाद इसका स्केल भी इंक्रीज़ करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं ये जो स्केल का ऑप्शन है इस पर चेक करूँगा और रोटेशन के बटन को या रोटेशन के ऑप्शन को अनचेक कर दूँगा। तो मैं अपने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ और मैं अपनी ड्राइंग पर जैसे इसको इंसर्ट करने के लिए क्लिक करता हूँ और अपने माउस को ड्रैग करूँगा किसी भी पोजीशन पर, ये तो ये देखिए हमारा एक्स वाई कोऑर्डिनेट में ये जो हमारा BLOCK है ये इसका स्केल इंक्रीज़ हो गया है। ओके, तो लेट्स से मैं इसको ड्रैग करके कहीं पर भी क्लिक करता हूँ तो ये देखिए इसका स्केल जो है वो इस तरह चेंज हो गया है। ओके, तो इसको मैं यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ। ओके, write Block में लेट्स से अगर आप किसी को कोई ड्राइंग वगैरह सेंड करना चाहते हैं और उस ड्राइंग में से कोई एक स्पेसिफिक जो ऑब्जेक्ट है या स्पेसिफिक कंपोनेंट है किसी को सेंड करना चाहते हैं या अपने कंप्यूटर पर उसको सेव करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी हम write Block का यूज़ करते हैं। तो लेट्स से हमारे पास, मैं अपनी ड्राइंग में से इस ऑब्जेक्ट को सेव करना चाहता हूँ और बाकी के जो ऑब्जेक्ट हैं वो उस ड्राइंग में नहीं आए, तो उसके लिए मैं write Block की कमांड यूज़ करूँगा, जिसके लिए मैं डब्ल्यू बी प्रेस करता हूँ अपने कीबोर्ड से, यहाँ से write Block पर सेलेक्ट करता हूँ और मैं यहाँ से कोई सा भी एक पिक पॉइंट दे देता हूँ अपने ऑब्जेक्ट को। लेट से मैं इंटर मिड पॉइंट दे देता हूँ, सिलेक्ट ऑब्जेक्ट करूँगा, इंटर करेंगे और मैं यहाँ से ओके करता हूँ और इसको मैं एज इट इज़ डेस्कटॉप पर ही सेव करना चाहता हूँ। लेट से मैं इसका नेम चेंज करता हूँ, लोकेशन चेंज करके इसको मैं नेम देता हूँ write block W B one. Okay, save करता हूँ और यहाँ से मैं ओके पर क्लिक करता हूँ। तो अब मैं इसको मिनिमाइज़ करके जहाँ पर हमने इसको सेव किया है मैं दोबारा ओपन करता हूँ। लेट से यहाँ पर हमने सेव किया था, मैं इसको ओपन करता हूँ तो ये देखिए हमारा जो ऑब्जेक्ट है ये हमारी ड्राइंग में एक सेपरेट ड्राइंग के तौर पर ओपन हो चुका है। बाकी के जो ऑब्जेक्ट्स है या बाकी के जो ड्राइंग के कंपोनेंट्स है वो इस ड्राइंग में डिलीट हो चुके हैं। तो इस तरह हम write Block को अपनी ड्राइंग में यूज़ कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि AutoCAD में Blocks क्या होते हैं, Blocks को हम अपनी ड्राइंग में किस पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, Blocks को हम अपनी ड्राइंग में कैसे क्रिएट कर सकते हैं, कैसे इंसर्ट कर सकते हैं और अगर उन Blocks को किसी नई ड्राइंग में हम ओपन करना चाहते हैं तो कैसे ओपन कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हुई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आपका कोई डाउट है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कीजिए, तो मैं आपको बहुत जल्द उसका रिप्लाई दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।